हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? आज का वीडियो बहुत ही कमाल का होने वाला है। क्यों पता है? क्योंकि देखो आज मेरे पास तीन तीन मशीन है और वो भी पूरा का पूरा जेपीटी का मशीन है। तो इतना दिन आपके मन में जो भी सवाल था हर सवाल का जवाब इस वीडियो में मिलेगा, तो वीडियो को पूरा देखो। आज मैं आपको बताऊंगा इस तीनों में से आपके लिए कौन सा सही रहेगा, है ना, आपको कौन सा लेना चाहिए वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ एक्चुअली। और मैं आपको बताऊंगा तीनों में से मेरा बेस्ट पसंद कौन सा है, मेरा अच्छा मतलब मेरा पसंद का कौन सा मशीन है, और जो आप भी लोगे तो आपको भी उस काम में अच्छा हो जाएगा, मतलब कोई दिक्कत नहीं हो जाएगा। और क्योंकि देखो मेरे पास तो आपको पता होगा मेरे पास बहुत सारे वैरायटी का मशीन है, है ना। पर अब जब मैं तीन तीनों का कंपैरिजन कर रहा था मुझे तो पता है भाई तीनों में से कौन सा अच्छा काम करेगा और कितना प्राइस में कौन सा लेने से बेटर है। देखो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप छोटा सा काम करोगे और आपके लिए दस हज़ार का मशीन लेना ज़रूरी है, ऐसा भी नहीं है। और फिर ऐसा भी नहीं है कि आपको है ना भाई बहुत ज़्यादा काम करना फिर आप सिर्फ छः हज़ार का मशीन ले लोगे तो भी आपको सेम काम करेगा, ऐसा भी नहीं है। तो आपको अपना ज़रूरत के हिसाब से आपको मशीन लेना चाहिए। देखो अगर आप पर्सनल यूज़ के लिए ले रहे हो, है ना, छोटा मोटा हल्का फुल्का काम के लिए, तो आप ये वाला मशीन ले सकते हो। अगर आपको नॉर्मल थोड़ा समझो कि दिन में एक कार वॉश करना है आपको पर्सनली, है ना, तो आप ये वाला कार ले, ये वाला मशीन ले सकते हो, है ना। और आप जैसे कि समझो अगर आपको नया नया वॉशिंग सेंटर खोलना है, मतलब टू व्हीलर धोना है दिन में चार पाँच, या तो कार वॉश करना है आपको दिन में चार पाँच, ऐसा है ना, नया नया वॉशिंग सेंटर खोल रहे हो तो आप ये वाला मशीन ले सकते हो, है ना। तो मैं आपको बताऊंगा एक्चुअली कैसे ये इस तरह का डिफरेंट है, मैं आपको ये बताने वाला हूँ। देखो क्या है, देखो आप नया नया बिजनेस शुरू करना चाहते हो प्लस आपको फोम वॉश भी करना है तो आप ये ले सकते हो। कैसे? देखो अगर आपने अगर बहुत बड़ा बजट तो आपको होगा नहीं, क्योंकि आप नया नया बिजनेस शुरू कर रहे हो ना। बहुत लोग चाहते हैं कि मतलब मैं शुरुआत में कम पैसे में बिजनेस स्टार्ट करें, बाद में आप ग्रो हो गए तो बाद में पिस्टन टाइप मशीन आता है, heavy Duty मशीन आता है, आप वो सब ले सकते हो, है ना। पर आपके पास आपको खुद को पता नहीं भाई आपका बिजनेस कैसा चलेगा क्या नहीं, ऐसे ही में आप बहुत ज़्यादा बजट रख के फायदा नहीं है। तो आप नया नया छोटा मोटा बिजनेस शुरू करें भाई, दिन में चलो चार पाँच गाड़ियाँ वॉश कर लेंगे, टू व्हीलर वॉश कर लेंगे, हल्का फुल्का है, तो आप ये वाला बहुत सही चीज़ है बिजनेस शुरू करने के लिए। चलो सेकंड थिंग मैं आपको बताता हूँ इसमें कंपैरिजन कि भाई कौन सा किसमें कैसा डिफरेंट है। देखो सबसे पहला बात तो यह है कि ये जो मशीन है ना, अभी तक मैंने जितना भी मशीन यूज़ किया सबसे साइलेंट बोले तो यही है। मतलब साइलेंट मतलब देखो मशीन साइलेंट का मतलब ये नहीं कि टोटल आवाज़ ही नहीं करेगा, एक्चुअली ऐसा भी नहीं है। साइलेंट मतलब आ, मैंने जितना सारा मशीन अभी तक यूज़ किया सबसे कम आवाज़ करने वाला मशीन ये है। मैंने स्टार क्यू डब्ल्यू फाइव भी यूज़ किया और ये भी यूज़ किया, एक्चुअली दोनों का प्रेशर सेम है, स्टार क्यू डब्ल्यू फाइव और ये ये वाला मशीन जो जेपीटी का क्या आई क्या I D R दो सौ बीस है ना। तो ये वाला और वो वाला मशीन का प्रेशर दोनों का सेम है, पर आवाज़ की बात करेंगे तो ये स्लाइटली कम आवाज़ है, है ना। तो आप दोनों में से कौन सा भी ले सकते हो, वो आपका मर्जी है ना। तो दोनों भी सेम काम करेगा, उसका टेंशन नहीं है। पर इसका मशीन, ये जो मशीन है काफ़ी स्मूथ चलता है, आवाज़ एकदम साइलेंट है। मैंने लास्ट टाइम भी एक वीडियो बनाया था, मैंने उसको बताया था। और चलो अब मैं इसकी बात करूँगा <coughs> तो ये पर्सनल यूज़ के लिए बहुत सही चीज़ है, क्योंकि पर्सनली मैं अभी यूज़ कर रहा काफ़ी दिन हो गया और heavy Duty जैसे यूज़ कर रहा और इसको अगर आपको ओनली फोम स्प्रे करना है ना, अबे यार मेरा इसका गिर गया सामान, ओके, हाँ, तो आपको अगर ओनली फोम स्प्रे करना है, समझो कि आपके पास ऑलरेडी वॉशिंग सेंटर है, है ना, आप फोम ओनली फोम स्प्रे करना चाहते हो, आपके पास एक heavy duty piston type machine है जिससे आप नॉन स्टॉप पानी मारते हैं ना, वैसा वाला मशीन है, तो आप ये वाला मशीन ले सकते हैं ओनली फोम स्प्रे करने के लिए। क्योंकि मैंने अभी तक जितना सारे वीडियो बनाए जिसमें मैंने ये वाला मशीन से जो मैंने फोम स्प्रे किया ना, मैंने बहुत ज़बरदस्त फोम निकला है, फोम क्रिएट है। ओनली फोम स्प्रे करने के लिए ये मशीन ले सकते हो अगर आपके पास वॉशिंग सेंटर है तो। हाँ, नॉर्मली तो पर्सनल यूज़ के लिए लेना चाहते हो, ये आपको मैं रिकमेंड करूँगा कि मीडियम रेंज में, मतलब सात हज़ार के आसपास इसका कुछ प्राइस होगा, क्या प्राइस थोड़ा बहुत अप डाउन होते रहता है, सात साढ़े सात हज़ार के अंदर ये मशीन बहुत ही ज़बरदस्त है, है ना। और अगर आपको समझो थोड़ा बजट थोड़ा सा कम है, है ना, तो आप ये वाला मशीन ले सकते हो, पर मैं उतना ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता। सच बात तो है कि रिकमेंड मैं आपको ये करूँगा भाई, आपको अगर heavy Duty के लिए चाहिए तो आप ले ले सकते हो और पर्सनल यूज़ के लिए ले, ये ले सकते हो। आप लोग हमेशा मुझे कमेंट में पूछते हो ना कि भाई सबसे बेस्ट मशीन कौन सा है, सबसे बेस्ट मशीन कौन सा है। एक्चुअली सेम सवाल बहुत लोगों ने पूछा है ना, तो मैं कितने लोगों को सेम ऐसे रिप्लाई करूँगा और आपको पता नहीं, मैं एक्चुअली हर मिनट मिनट में ना कमेंट ऐसा मुझे हर वीडियो का आता रहता है। अभी क्या है, डेढ़ सौ के आसपास मेरा वीडियोज़ है, तो बहुत लोग ऐसा कमेंट करते रहते हैं, मैं एक्चुअली मैं सबको टाइम पर रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, इसीलिए मैं बहुत लोगों का कमेंट पढ़ने के बाद सोचता हूँ एक वीडियो बना दूँ, तो उस हिसाब से मैं अपना वीडियो बनाता हूँ ताकि आप लोगों का सही सवालों का जवाब आपको मिल जाए। ओके, तो मैं आपको बताता हूँ एक्चुअली सब आप पूछते हो ना कि सबसे बेस्ट मशीन कौन सा है, एक्चुअली ऐसा कुछ होता ही नहीं है। मैं आपको बताता हूँ, देखो आप अगर ऐसे पूछोगे ना कि भाई सात हज़ार के अंदर, सात हज़ार के रेंज में सबसे अच्छा मशीन कौन सा है, तो मैं आपको बता सकता हूँ। अगर आप पूछोगे कि भाई दस हज़ार के अंदर सबसे अच्छा मशीन कौन सा है, तो मैं आपको वो बता सकता हूँ, है ना। क्या है, देखो आप जितना ज़्यादा पैसा डालोगे आपको उतना ज़्यादा बेटर मशीन मिलेगा। आप अगर मेरे से पूछोगे ना कि भाई दस हज़ार के अंदर मशीन कौन सा चाहिए, तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि भाई दस हज़ार के अंदर अगर आपको मशीन लेना है बेस्ट मशीन, तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा, क्योंकि इसका देखो प्रेशर बहुत ज़्यादा है, प्लस साइलेंट मोटर है, है ना, तो आपको टेंशन नहीं होगा, घर घोर ऐसा कुछ आवाज़ ही नहीं आएगा, बार बार ऐसा आवाज़ नहीं आएगा, साइलेंट मोटर है, आपको काम करने में मज़ा आएगा, है ना। <laughs> ऐसा आप काम कर रहे हैं और कोई दूसरा आपको कोई आवाज़ दे रहा है, आपको सुनाई भी नहीं देगा, दूसरा कौन सा मशीन जो रहता है ना, तो इसमें ऐसा बिल्कुल साइलेंट है, आपको काम करने का मज़ा आएगा। तो मतलब कि आपका कार है, आप सोसाइटी के नीचे अपना कार वॉश कर रहे हो, खुद का कार वॉश कर रहे हो और पूरा सोसाइटी में आवाज़ सुनाई दे रहा है, तो लोग डिस्टर्ब हो जाएंगे ना। तो ये ऐसा नहीं, ये साइलेंट मोटर है, आप यूज़ कर सकते हो। ओके, इसमें और एक खासियत क्या है, देखो ये जो है एक तो प्रेशर अच्छा देता है, प्लस साइलेंट है, प्लस आपको दस हज़ार के रेंज में ये मशीन मिल जाता है, और प्लस कैरी करने जैसा है, देखो ऐसा उठाने लायक है ना, ऐसे वजन तो होगा मतलब दस किलो के आसपास, पर ये अच्छा है। देखो अभी इसका पावर की बात करेंगे तो दो हज़ार चार सौ वाट का मशीन है वो, है ना, प्लस दो सौ बीस बार है। तो एक्चुअली दो सौ बीस बार तो ऐसे कंपनी वाले लिखने के लिए लिखते हैं, पर मेरे को लगता नहीं कि दो सौ बीस बार रहेगा, पर ज़्यादातर मशीन सब इस तरह का ऐसे रहता है, जो हाई बार लिखा होता है उतना तो रहेगा नहीं, पर जो भी है, पर दो सौ बीस बार इसमें लिखा है। तो फिर भी प्रेशर की बात करेंगे तो अच्छा ही है, नॉर्मल जो दस हज़ार के अंदर जो मशीन आता है उनसे अच्छा ही है कंपेरिजन में, मतलब सही है। हाँ, ये वाला और एक दूसरा जो स्टार क्यू का जैसा है ना डब्ल्यू फाइव, मतलब वो भी सेम सेम टाइप ही काम करता है, पर इसका सिर्फ मोटर साइलेंट है, बोल के मेरे को ये वाला मशीन पसंद है। अगर आप बात करोगे सात साढ़े सात हज़ार के अंदर कौन सा मशीन लेना चाहिए, तो मैं आपको बोलूँगा जेपीटी का ये मशीन लो। जेपीटी का तेईस सौ वाट का मशीन है, ये ले सकते हो, या तो स्टार क्यू डब्ल्यू फोर ले सकते हो, है ना, दोनों भी सेम टाइप के मशीन है, आपको जो ठीक लगे वो ले सकते हो। पर मैं अगर बात करूँगा भाई ये तीनों में से सात हज़ार में कौन सा आएगा फिट, तो ये वाला।
ये मशीन ले सकते हो, आपको कोई कंप्लेन नहीं आएगा। और रही बात मैं इसकी, तो मैं इसको एक्चुअली ज़्यादा रिकमेंड करता नहीं हूँ ये वाला मशीन लेने। ये भी जेपीटी का मशीन है, <laughs> पता नहीं जेपीटी वाले मुझे छोड़ेंगे नहीं, मैं ऐसा बोल रहा हूँ, है ना। <clears throat> पर जो सच है मैं वो बोलूँगा, मुझे ये वाला मशीन उतना ज़्यादा पसंद नहीं है। तो मैंने यूज़ करके देखा है तो थोड़ा सा मतलब परफॉर्मेंस में मुझे उतना खास नहीं लगा। पर जेपीटी का ये जो दोनों मशीन है लाजवाब मशीन है, कोई कंप्लेन नहीं है। मैं आपको हमेशा बोलूँगा अगर आपके पास एक दो हज़ार ज़्यादा है तो आप ये मशीन लो, और अगर उससे थोड़ा सा ज़्यादा है तो फिर आप ये मशीन लो, लेकिन खाली कम पैसे के चक्कर में आप ये वाला मत लो। तो दोस्तों आप लोगों को समझ गया होगा ना कि भाई बेस्ट मशीन ऐसा कुछ भी नहीं होता है। देखो भाई चार लाख का भी मशीन आता है और चार हज़ार का भी मशीन आता है, आप समझ रहे हो। तो मैं बेस्ट मशीन कैसे बताऊँ, लेकिन बेस्ट मशीन बताने का वो तरीका है कि भाई प्राइस कितना है उस पर मैं आपको बेस्ट मशीन बता सकता हूँ। आप अगर बोलोगे भाई एक लाख के अंदर कौन सा बेस्ट मशीन है, तो मैं आपको बोल सकता हूँ भाई मैन मशीन का अच्छा मशीन मिलेगा, है ना। अगर आप बोलोगे भाई बेस्ट मशीन पचास हज़ार के अंदर कौन सा मिलेगा, तो मैं आपको बोल सकता हूँ भाई कार्चर के अंदर एक मॉडल आता है कमर्शियल के लिए, वो अच्छा रहेगा, है ना। तो ऐसे ही होता है वो सिस्टम। अब अगर ऐसे नॉर्मली अगर डायरेक्टली अगर पूछोगे कि भाई बेस्ट मशीन कौन सा है, तो मैं आपको बता नहीं पाऊंगा। फिर वो फिर मेरे को बेस्ट मशीन फिर वो चार पाँच लाख का आता है जो heavy Duty, दिन रात चलाओ फिर भी कुछ नहीं होता है, इन बिल्ड फोम वीम सिस्टमेटिक होता है, फिर मैं उसके बारे में बोलना पड़ेगा मुझे, मैन मशीन का भी आता है वो, तो ऐसा बोल के फ़ायदा नहीं है ना। तो आपको ये पूछना चाहिए भाई प्राइस रेंज में मतलब दस हज़ार के अंदर कौन सा अच्छा रहेगा, सात हज़ार के अंदर कौन सा रहेगा, छः साढ़े छः हज़ार के अंदर कौन सा अच्छा रहेगा, मैं उस हिसाब से बता सकता हूँ। हाँ वैसे अगर आप थोड़ा अगर कम वाट के अंदर जाना चाहते हो तो आप स्टार क्यू डब्ल्यू थ्री ले सकते हो। अगर ये जो है ना इसके रिप्लेसमेंट में आप ये वाला तो मत लो, मैं बोलूँगा अगर आपको थोड़ा कम रेंज में चाहिए इसके रिप्लेसमेंट में आप star Q W three old model जिसको बोलते हैं, अमेजोन पे लिस्टिंग होगा, कुछ तो नाम होगा, स्टार क्यू डब्ल्यू थ्री बी लिखा होगा, वो मशीन ले लो, आपको मस्त रहेगा इसके बदले। लेकिन अगर आपको थोड़ा हाई रेंज में जाने का है तो आपको ये दोनों मशीन आपको कभी निराश नहीं करेगा। ये दोनों मशीन बहुत सही है। <laughs> जेपीटी वाले आदमी तो छोड़ेंगे नहीं, मैं इनका मशीन दिखा रहा हूँ और स्टार क्यू का बात कर रहा है ना। पर ऐसा है कि भाई मैं आपको ये लेने के लिए रिकमेंड नहीं करूँगा, पर आपको ये अगर कोई आपको अगर आपको कोई कंप्लेन नहीं चाहिए तो आप ये दोनों मशीन ले सकते हो, दोनों में से कौन सा भी। ये थोड़ा सा महंगा है, है ना, थोड़ा ज़्यादा पावर भी ज़्यादा है, और ये थोड़ा सा आ, कम रेट में मिलेगा आपको, सात साढ़े सात हज़ार के अंदर मिल जाएगा। पर मशीन में कोई कंप्लेन नहीं है, बहुत सही मशीन है। आपको पर्सनल यूज़ के लिए लेना है तो ये ले सकते हो, नया नया बिजनेस स्टार्ट करने का है, थोड़ा बहुत कम बजट है तो आप ये वाला ले सकते हो। जैसे समझो कि महीना दो महीना तीन महीना चला दिया, अगर आपको कस्टमर बढ़ने लगे तो बाद में आप वो पिस्टन टाइप मशीन ले सकते हो जो heavy Duty लॉन्ग टाइम चलेगा। तो आपको अगर इसमें से कौन सा भी मशीन खरीदना है तो आप खरीद सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से जा करके खरीद सकते हो आप। छुटे आना छुटे मुझसे रंग तेरा ढोलना, एक तेरा बाजू दूजा मेरा कोई मोलना, बोलना माही बोलना, बोलना माही बोलना। तो आप मुझे कमेंट करके बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा। हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you so much, bye bye.